हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। स्वागत है आप सभी का online study zone में। आज हम बात करने वाले हैं Lucent objective daily mock test series में सेट नंबर 45, ठीक है, जिसमें हम लोग 50 एमसीक्यू देखते हैं, 40 क्वेश्चंस लूसेंट से और 10 क्वेश्चंस करंट अफेयर्स का होता है। और साथ ही साथ आपको होमवर्क भी देखने को मिलेगा कि कल का होमवर्क आपका क्या रहने वाला है। तो चलिए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि कल का होमवर्क आपका क्या रहने वाला है। देखिए, हिस्ट्री में हम बात करेंगे पत्रिकाएं एवं पुस्तकें, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आने वाले एग्जाम्स के लिए, तो आप इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा। लूसेंट सब्जेक्टिव पेज नंबर 54 में आपको देखने को मिलेगा। ज्योग्राफी की बात करें तो ज्योग्राफी में भारत की प्रमुख झीलें एवं जलप्रपात। जलप्रपात इससे पहले भी मैंने आपको होमवर्क पे दिया था, I hope कि आपने डेफिनेटली पढ़ा होगा। अगर आपने नहीं भी पढ़ा है तो यहाँ पे पढ़ लीजिएगा या फिर आप रिवीजन भी कर सकते हैं, ठीक है। पेज नंबर आपको 102 में देखने को मिलेगा। पॉलिटी हमारा खत्म हो चुका है, फिर से हम रिवीजन कर रहे हैं और स्टार्ट कर रहे हैं फिर से। यहाँ पे देखिए संविधान सभा और प्रस्तावना, कल मैंने आपको एक टॉपिक दिया था। अब यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग बढ़ा करके पढ़ेंगे क्योंकि अब सिर्फ रिवीजन करना होगा, तो आपको फिर से मैं वही नहीं कहूँगा कि एक एक टॉपिक लेकर के पढ़ो, तो आप रिवीजन के तौर पर पढ़िएगा क्योंकि आपने ऑलरेडी एक बार पढ़ चुका है। तो पेज नंबर 156 में देखने को मिलेगा। बायोलॉजी की बात करें तो पोषक पदार्थ, यहाँ पे विटामिन और विटामिन की कमी से कौन-कौन से रोग होते हैं यहाँ से पढ़ेंगे, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है। पेज नंबर 260 को देखिएगा। अब देखिए करंट अफेयर्स तो मैंने आपको कई चीज़ें कंप्लीट करा दिया है, मंथली वाइज में हमारा कंप्लीट हो चुका है, तो I hope कि करंट अफेयर्स आपने काफ़ी इस तरीके से पढ़ लिया है। सिर्फ और सिर्फ आपको रिवीजन करना है, तो आप करंट अफेयर्स को रिवीजन करते रहिएगा, हो सके तो वीडियो के माध्यम से, हो सके तो जो भी आपने बुक्स पढ़ा है उस बुक्स के माध्यम से, ठीक है। तो करंट अफेयर्स पर आपको बस रिवाइज करते रहना है, मैं भी आपको बोलूँगा एक दो वीडियो के बाद बाद, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पे हम एक और यहाँ पे सब्जेक्ट स्टार्ट कर रहे हैं इकोनॉमिक्स। तो इकोनॉमिक्स में सबसे पहले तो आपको दो टॉपिक्स दे रहा हूँ, यहाँ पे दोनों टॉपिक्स को अच्छे से पढ़िएगा। देखिए एच डी I यानी कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, जिसको हिंदी में विका-, मानव विकास सूचकांक कह सकते हैं, और इससे संबंधित 2020 की जो रिपोर्ट थी उसको पढ़ेंगे, और साथ ही साथ डब्ल्यू एच I यानी कि वर्ल्ड जो हैप्पीनेस इंडेक्स है इसको पढ़ेंगे, ठीक है। और इसकी जो 2020 की रिपोर्ट थी, इन दो टॉपिक्स को काफ़ी अच्छे तरीके से पढ़िएगा क्योंकि यहाँ से अक्सर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ये रहने वाला है इकोनॉमिक्स का आपका टॉपिक। तो यही है कल का होमवर्क, आपको कल अच्छे से सभी चीज़ों को पढ़ लीजिएगा, ठीक है। चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि रॉलेट एक्ट कब पारित की गई। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। रॉलेट एक्ट को काला कानून के नाम से भी जाना जाता है, ध्यान रखिएगा। और इसके अंतर्गत क्या होता था कि किसी भी व्यक्ति को संदेह के आधार पर गिरफ्तार कर लिया जाता था। और ये एक्ट कब पारित किया गया था, तो 19 मार्च 1919, यानी ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे, ठीक है। जबकि 13 अप्रैल 1919 को क्या हुआ था, जलियांवाला बाग हत्याकांड। तो ये डेट भी याद रखिएगा और ये डेट भी इंपॉर्टेंट है। सही आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी को टिक करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, बारीन्द्र कुमार घोष के क्रियाकलापों ने एक गुप्त क्रिया, क्रांतिकारी संगठन को बंगाल में जन्म दिया था, इसका नाम क्या था? बारीन्द्र कुमार घोष, और इसका नाम क्या था? Anushilan Samiti. Option A will be correct answer. Question number third क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा मिलान सही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे चार पॉइंट्स को अच्छे से पढ़िए और बताइए कि कौन सा मिलान यहाँ पे सही नहीं किया गया।
देखिए एग्जाम्स में आजकल अब डेट के साथ पूछा जा रहा है, इसलिए मैं यहाँ पे डेट भी मेंशन किया ताकि आप अच्छे से याद रखो। चौरी चौरा कांड क्या था? 5 फरवरी 1922, बिल्कुल सही है, जिसके तहत असहयोग आंदोलन को समाप्त किया गया था। स्वराज पार्टी की स्थापना 1 जनवरी 1923, ये भी सही है। माटेंग्यू की घोषणा 20 अगस्त 1917, ये भी सही है। लेकिन गलत यहाँ पे होता है कि साइमन कमीशन का आगमन 1928 तो सही है, लेकिन 3 जनवरी नहीं था, 3 फरवरी था। डेफिनेटली आपने होमवर्क में पढ़ा होगा, ठीक है। 3 फरवरी यहाँ पे राइट आंसर होगा, ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे जो कि गलत है, ध्यान रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 4 क्या है, किस भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का शीर्ष गीत बना वंदे मातरम? किस राष्ट्रीय आंदोलन का शीर्ष गीत बना था वंदे मातरम? और ये था स्वदेशी आंदोलन, ठीक है। स्वदेशी आंदोलन 1905 में स्टार्ट किया गया था बंगाल विभाजन के विरोध में। क्वेश्चन नंबर 5 कह रहा है कि जब 8 अगस्त 1940 को अगस्त प्रस्ताव पारित किया गया उस वक्त भारत के वायसराय कौन थे? ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान रखेंगे। राइट आंसर क्या होगा 1940 में। और आपको पता है कि लॉर्ड लिनलिथगो का शासनकाल क्या था, समय क्या था, 1936 से 1943, जो कि भारत छोड़ो आंदोलन इसी इन्हीं के समय में हुआ था। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे, 8 अगस्त 1940 को अगस्त प्रस्ताव के समय यही थे। नेक्स्ट वन बनता है कि अतिवादियों व उदारवादियों के पुनर्मिलन की प्रक्रिया में प्रमुख शिल्पी निम्न में से कौन था? तो प्रमुख शिल्पी के रूप में किसे जाना जाता है? एनी बेसेंट, ठीक है, Annie Besant, option A correct answer हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे भारतीय अशांति के जनक के रूप में जाना जाता है? भारतीय अशांति के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो बाल गंगाधर तिलक, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। अच्छा जल्दी से कमेंट करके बताइए कि बाल गंगाधर तिलक को भारतीय अशांति का जनक किसने कहा था। देखिए फ्रेंड्स, मैंने आपको बताया था कि ऑनलाइन टेस्ट हमारा स्टार्ट हो चुका है, फरवरी में ही मैंने स्टार्ट किया था और यहाँ पे काफ़ी टेस्ट मैं करा चुका हूँ। देखिए रैंक 21 आपको देख रहा होगा, ये व्हाट्सएप का स्क्रीनशॉट है हमारे ग्रुप का, तो ये कल का सेट का है जो कि सेट नंबर 21 करा चुका हूँ। और रेगुलर हमारा ये सेट चलता है 50 क्वेश्चंस के साथ। अगर आप इंटरेस्ट रखते हैं तो आप हमारे साथ इस ऑनलाइन टेस्ट में ज्वाइन हो सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ आपको 30 रुपये पे करना है, सिर्फ और सिर्फ मार्च महीने के लिए, ठीक है। ये आपका पता है कि 49 के साथ स्टार्ट हुआ था पूरे मार्च के साथ, लेकिन अब मार्च में कुछ समय ख़त्म हो चुका है, तो सिर्फ और सिर्फ 30 रुपये के साथ आप हमारे साथ इस ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं, जहाँ पे आपको रेगुलर 50 क्वेश्चंस दी जाती है। उसके बाद आपको रैंक लिस्ट जारी किया जाता है, देख सकते हैं, और उसके बाद यहाँ पे इसका पीडीएफ भी जारी किया जाता है जो भी क्वेश्चंस होते हैं, ताकि आप बाद में रिवीजन कर सको। और बिल्कुल क्वेश्चंस एग्जाम्स के पैटर्न पे होते हैं, तो आप हमारे साथ जुड़ करके अपनी तैयारी को और भी मजबूत कर सकते हैं। करना कुछ नहीं है, ज्वाइन होने के लिए इस नंबर पे आपको बात कर लेना है, जो भी प्रॉब्लम हो आप चाहो तो डिस्कशन कर सकते हो। और इसी नंबर पे आपको 30 रुपये गूगल पे या फिर फ़ोन पे के थ्रू करना है, और जो भी आप पेमेंट करेंगे उसका स्क्रीनशॉट इसी नंबर पे व्हाट्सएप कर दीजिएगा, आपको ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा। करीब अब तक इस ग्रुप में 190 लोग जुड़ चुके हैं। अगर आप भी इंटरेस्ट रखते हैं तो ज्वाइन हो सकते हैं। तो चलिए बाद आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। नेक्स्ट वन बनता है कि किसने मोहम्मद अली जिन्ना को हिंदू मुस्लिम एकता के दूत के रूप में कहा? हिंदू मुस्लिम एकता का दूत किसने कहा?
मोहम्मद अली जिन्ना को। राइट आंसर होगा सरोजनी नायडू जी ने कहा था, ऑप्शन ए करेक्ट है। मुस्लिम लीग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? देखिए ये सभी क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर एग्जाम्स में डेफिनेटली आपको देखने को मिलता रहता है, तो अच्छे से इन सभी क्वेश्चंस को नोट डाउन करते चलिए, हो सके तो आप याद कर लीजिए। मुस्लिम लीग का प्रथम अध्यक्ष कौन थे? आगा खां, ठीक है। अगर पूछ ले कि जो मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी तो ये भी ध्यान रखिएगा 1906 में इसकी स्थापना हुई थी। 1915 से 16 में दो होम रूल लीग आरंभ की गई थी नेतृत्व में, किसके नेतृत्व में? 1915-16 में दो होम रूल लीग आरंभ की गई थी, किसके नेतृत्व में? तो ये बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट के नेतृत्व में, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। सुंदरवन का डेल्टा कौन सी नदी बनाती है? बताइए। दुनिया का सबसे बड़ी डेल्टा के रूप में जाना जाता है सुंदरवन का डेल्टा, तो ये कौन सी नदी के द्वारा बनाई जाती है? तो गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों के द्वारा बनाई जाती है, ऑप्शन सी करेक्ट है। नेक्स्ट वन है, तवा किसकी सहायक नदी है? तवा जो है वो किसकी सहायक नदी है? तो ध्यान रखेंगे तवा जो है वो नर्मदा की सहायक नदी है, option A will be correct answer. अगला प्रश्न कि सतलज नदी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? बताइए सतलज नदी के संबंध में कौन सा कथन सही है? फर्स्ट पॉइंट क्या कह रहा है कि यह तिब्बत के मानसरोवर के समीप राकस ताल से निकलती है, बिल्कुल सही है। सेकेंड पॉइंट है कि यह सिंधु की सहायक नदी में से एक है, ये भी बिल्कुल सही है, यानी कि राइट आंसर होगा ऑप्शन सी 1 और 2, ठीक है। अगला प्रश्न, सिंधु नदी की कौन सहायक नदी नहीं है? सिंधु नदी की कौन सहायक नदी नहीं है? तो देखिए सतलज, चिनाब, रावी, ब्यास, यहाँ पे सभी के सभी जो है ये सिंधु नदी की सहायक नदियाँ हैं, लेकिन बेतवा जो है वो यमुना की सहायक नदी कह सकते हैं, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस नदी को उड़ीसा का शोक कहा जाता है? किस नदी को उड़ीसा का शोक कहा जाता है? तो उड़ीसा के शोक के रूप में हम लोग किसे जानते हैं? महानदी को, ठीक है। महानदी। बंगाल के शोक के रूप में दामोदर नदी, जबकि बिहार के शोक के रूप में कोसी नदी को जाना जाता है। फिलहाल यहाँ पे सही आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट प्रश्न है कि गंडक नदी को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? गंडक नदी को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? इसको शालिग्राम कहा जाता है, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है शालिग्राम। अगला प्रश्न, इंदौर के समीप स्थित जानापाव पहाड़ी स्रोत है किस नदी का? किस नदी का स्रोत है? तो ये सही आंसर क्या होगा? चंबल नदी का स्रोत है, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। अगला प्रश्न कि कार्बोहाइड्रेट के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? बताइए कार्बोहाइड्रेट के संबंध में।
तो फर्स्ट पॉइंट कह रहा है कि यह कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के एक अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात से मिलकर के बने कार्बनिक पदार्थ होते हैं कार्बोहाइड्रेट। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इन्हीं का ये जो कि मिश्रण होता है, कह सकते हैं मिलकर के बने होते हैं। शरीर की ऊर्जा के आवश्यकता की 50 से 75% मात्रा की पूर्ति कार्बोहाइड्रेट के द्वारा ही होती है। तो दोनों के दोनों कथन सही है, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट बनता है कि भारत का संविधान लागू होने तक स्वतंत्रता के पश्चात इनका शासन किसके अंतर्गत चलाया गया? किसके अंतर्गत चलाया गया? 1935 के भारत सरकार अधिनियम के अनुसार। ठीक है, 1935 के भारत सरकार अधिनियम के अनुसार। अगला प्रश्न, किस रक्त वर्ग में कोई एंटीजन नहीं पाई जाती है? कोई एंटीजन नहीं पाई जाती है और वो रक्त समूह कौन सा है? ऑप्शन डी, यानी कि ब्लड ग्रुप ओ, जिसको हम लोग यूनिवर्सल डोनर के नाम से जानते हैं। ठीक है, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। अगला प्रश्न, एंटीबॉडी का मुख्य कार्य किसके विरुद्ध होता है? एंटीबॉडी का मुख्य कार्य किसके विरुद्ध होता है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? संक्रमण के विरुद्ध। Option D will be correct answer. Next one, प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर है? प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर है? ऑप्शन सी करेक्ट होगा, कशेरुक रज्जु में। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भोजन का ऊर्जा में परिवर्तन कोशिका के किस भाग में होता है? भोजन का ऊर्जा में परिवर्तन कोशिका के किस भाग में होता है? ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है, माइटोकॉन्ड्रिया। ठीक है, कोशिका का पावर हाउस के रूप में जाना जाता है माइटोकॉन्ड्रिया। तारे टिमटिमाते हैं किस कारण से? तारे टिमटिमाते हैं किस कारण से? ए करेक्ट आंसर अपवर्तन के कारण। ठीक है, ऑप्शन ए राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्बोहाइड्रेट के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? बताइए कि कौन सा कथन असत्य है। तो पहला पॉइंट कह रहा है कि विटामिन सी का निर्माण करना बिल्कुल सही है। न्यूक्लिक न्यूक्लियक अम्लों का निर्माण करना ये भी सही है। कार्बोहाइड्रेट के प्रमुख स्रोत के रूप में गेहूं, चावल, मक्का, आलू ये सभी आते हैं। तो यहाँ पे तीनों के तीनों सही है, कोई भी असत्य नहीं है। यहाँ पे कह सकते हैं कि उपरोक्त सभी सही है। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न, एक ग्राम ग्लूकोज से पूर्ण ऑक्सीकरण से, यानी एक ग्राम ग्लूकोज के पूर्ण ऑक्सीकरण से कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है? कितनी ऊर्जा प्राप्त होती है? राइट आंसर होगा ऑप्शन सी 4.2 कैलोरी। ठीक है, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी नदी विंध्य तथा सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला के मध्य से होकर के गुजरती है? मध्य से होकर के गुजरती है। A will be correct answer Narmada. ठीक है, नर्मदा को टिक करेंगे। अगला प्रश्न कि सुमेलित नहीं है, बताइए कि चारों में से कौन सुमेलित नहीं है।
सूरत विभाजन 1907 बिल्कुल सही। सांप्रदायिक निर्णय, ठीक है, सांप्रदायिक पंचाट कहा जाता है, 1932 होना चाहिए था, 1930 नहीं, ये पॉइंट गलत है। सर्वदलीय सम्मेलन 1928, पूर्ण स्वराज की संकल्पना जो कि 1929, ये सही है। यानी राइट आंसर हम ऑप्शन बी को टिक करेंगे जो कि गलत था। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई? भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की जो शक्ति मिली थी वो किस अधिनियम के द्वारा? भारतीय परिषद अधिनियम उन्नीस सॉरी अठारह सौ इकसठ, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। ठीक है, जल्दी से कमेंट करके बताइए कि जो राज्यपाल होते हैं, ठीक है, राज्यपाल जो होते हैं उनको किस आर्टिकल के तहत अध्यादेश जारी करने की शक्ति दी गई है। अगला प्रश्न, रेगुलेटिंग एक्ट कब पारित किया गया? रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया तो रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया था 1773 में, ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। नेक्स्ट वन की मिंटो मार्ले सुधार का उद्देश्य क्या था? मिंटो मार्ले सुधार अधिनियम जो 1909 था, इसका उद्देश्य क्या था? तो कह सकते हैं कि इसका जो उद्देश्य था पृथक निर्वाचन प्रणाली, option A will be correct answer. Next one, 1946 का कैबिनेट मिशन तीन मंत्रियों में गठित था, निम्नलिखित में से कौन इसका सदस्य नहीं था? तो इसके सदस्य लॉर्ड एमरी यहाँ पे नहीं थे, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि रेखी समिति गठित की गई, रेखी समिति गठित की गई, तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या होगा? अप्रत्यक्ष कर के सुधार के लिए। ठीक है, ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे। देखिए अप्रत्यक्ष कर के सुधार से संबंधित यहाँ पे रेखी समिति है, तो हम पढ़ सकते हैं कि रेखी समिति का गठन मई उन्नीस सौ बानवे में किया गया था। इस समिति का संबंध अप्रत्यक्ष करों जैसे उत्पाद शुल्क और सीमा शुल्क के संबंध में समान नियमावली बनाने से है, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, अगला प्रश्न, किस पंचवर्षीय योजना में भारी उद्योग को प्राथमिकता दी गई थी? किस पंचवर्षीय योजना में भारी उद्योगों को प्राथमिकता दी गई थी? तो द्वितीय पंचवर्षीय योजना जो थी उसमें भारी उद्योगों की जो कि प्राथमिकता दी गई थी। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, दूसरी पंचवर्षीय योजना। नीति आयोग के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा एक सही नहीं है? तो अच्छे से पढ़ करके बताइए कि नीति आयोग के संबंध में कौन सा सही नहीं है। तो हम यहाँ पे ऑप्शन अगर बी को देखें तो क्या है कि इसमें पूर्णकालिक अध्यक्ष होता है। आपको पता है कि नीति आयोग के अध्यक्ष जो होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं, तो पूर्णकालिक तो अध्यक्ष नहीं होंगे क्योंकि जब तक प्रधानमंत्री है तब तक अध्यक्ष हैं, और अगर वो चेंज होकर कोई दूसरा प्रधानमंत्री बनता है तो वो प्रधानमंत्री जो कि अध्यक्ष होंगे, तो पूर्णकालिक अध्यक्ष नहीं कह सकते, इसलिए ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे जो कि ये गलत है। अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि खो खो में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? खो खो में कितने खिलाड़ी का एक टीम होता है?
तो ध्यान रखिएगा खो खो में खिलाड़ियों की संख्या जो होती है वो नौ होते हैं, ठीक है, नौ। अगर हम बात करें चार तो हम कह सकते हैं पोलो, ठीक है, पोलो में चार होता है। सात की बात करें तो सात हम कह सकते हैं कबड्डी में भी होता है, वाटर पोलो में भी होता है। पाँच की बात करें तो बास्केटबॉल भी याद रखिएगा कि पाँच होते हैं। नेक्स्ट वन है कि भारत की ओर से टेस्ट क्रिकेट तथा एक दिवसीय मैच में सर्वाधिक विकेट लेने वाले स्पिन गेंदबाज अनिल कुंबले का उपनाम क्या है? यानी अनिल कुंबले को हम लोग और किस नाम से जानते हैं? जैसे मास्टर ब्लास्टर हो गए सचिन तेंदुलकर और दवाल के नाम से जाना जाता है रविंद्र सॉरी ये राहुल द्रविड़ को। तो उसी तरह से यहाँ पे अनिल कुंबले को क्या नाम दिया जाता है? जंबो, ठीक है, जंबो के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन सी को टिक करेंगे। हम यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि अनिल कुंबले भारत के क्रिकेट खिलाड़ी हैं। या जिम लेकर के बाद, जिम लेकर आपको पता है कौन थे? जिम लेकर वो खिलाड़ी थे जिन्होंने सबसे पहले टेस्ट में एक पारी में दस विकेट लिया था, ठीक है। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि जिम लेकर के बाद विश्व के पहले ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने टेस्ट क्रिकेट में एक पारी में दस विकेट लिया था। सबसे अधिक विकेट लेने वाले जिम लेकर थे, ठीक है। तो इन्हें जंबो के नाम से जाना जाता है, ये चीज़ आपको याद रखना है। अगला प्रश्न, आधुनिक ओलंपिक को शुरू करने का श्रेय किसे जाता है? आधुनिक ओलंपिक की स्टार्टिंग अट्ठारह सौ छियानवे माना जाता है और इसको स्टार्ट करने का श्रेय किसे दिया जाता है? पियरे डी कुबर्टिन, ठीक है, ऑप्शन ए राइट आंसर होगा पियरे डी कुबर्टिन। अगला प्रश्न कि क्ले कोर्ट तथा हार्ड कोर्ट शब्द किस खेल से संबंधित है? खेलों की शब्दावली से रिलेटेड अक्सर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो आप इनको अच्छे से याद रखिएगा। क्ले कोर्ट और हार्ड कोर्ट के रूप में हम लोग किस खेल से संबंधित है ये? तो ये लॉन टेनिस से संबंधित है, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट बनता है कि विसप शब्द किस खेल से संबंधित है? विसप शब्द किस खेल से संबंधित है? तो ध्यान रखिएगा विसप शब्द का संबंध हम कह सकते हैं कि शतरंज से, ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न कि जापान सरकार द्वारा किस भारतीय डॉक्टर को ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन सम्मान से सम्मानित किया गया? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए यानी कि थंगजाम थाबली सिंह, ठीक है, ए को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन है कि भारत के किस राज्य की सैफ्रॉन केसर को जीआई टैग प्रदान किया गया? तो आपको पता है कि केसर की अगर हम बात करें तो जम्मू कश्मीर फेमस है, तो यहाँ पे सही आंसर भी ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, केसर, ठीक है। नेक्स्ट वन है कि किस देश ने वर्ष 2020 में आर्कटिक जलवायु और पर्यावरण की निगरानी के लिए अपना पहला आर्कटिक एम उपग्रह लॉन्च करेगा? आर्कटिक एम लॉन्च करेगा और ये है रसिया, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन, हरित रत्न पुरस्कार 2019 से किसे सम्मानित किया गया? हरित रत्न पुरस्कार 2019 से किसे सम्मानित किया गया? तो डॉक्टर एन कुमार, ठीक है, doctor N Kumar. Next one कि किस देश में चक्रवात प्रभावित इलाकों में राहत पहुंचाने के उद्देश्य से भारतीय नौसेना ने ऑपरेशन वनीला आरंभ किया था? बताइए कि ऑपरेशन वनीला स्टार्ट किया गया था कहाँ पे? मेडागास्कर में। ऑप्शन बी राइट आंसर है। नेक्स्ट वन की बीते दिनों अर्जुन पुरस्कार विजेता सुनीता चंद्रा का निधन हो गया, वे किस खेल से जुड़ी हुई थी? सुनीता चंद्रा किस खेल से जुड़ी हुई थी? क्या होगा सही आंसर? हॉकी से जुड़ी हुई थी। ऑप्शन सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन देखिए क्या कह रहा है कि किस बैंक ने संगीतकार ए आर रहमान के गाने हम हार नहीं मानेंगे, हैशटैग हम हार नहीं मानेंगे शीर्षक गीत को लॉन्च किया? Right answer will be option D, H D F C bank. Option D को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन, किस भारतीय लड़की ने नासा के पहले मंगल हेलीकॉप्टर एंजिन्यूटी नाम रखा है? मंगल हेलीकॉप्टर एंजिन्यूटी नाम रखा है। एंजिन्यूटी नाम रखा है किसने? क्या होगा सही आंसर? ऑप्शन बी यानी कि वनीजा रूपानी, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट देखिए क्या कह रहा है कि किस राज्य की सरकार ने एग्जिट ऐप लॉन्च किया? किस राज्य की सरकार ने एग्जिट ऐप लॉकडाउन में ही इसको लॉन्च किया गया था? एग्जिट ऐप पश्चिम बंगाल की सरकार ने लॉन्च किया था एग्जिट ऐप, ठीक है। नेक्स्ट वन, किस देश ने सफलतापूर्वक ऑप्टिकल रिमोट सेंसिंग उपग्रह गाओफेन 905 लॉन्च किया? गाओफेन 905 किसने लॉन्च किया? तो यहाँ पे सही आंसर होगा चाइना ने लॉन्च किया था। तो देखिए यहाँ पे हम लोगों ने 50 एमसीक्यू कवर किया। आई होप कि वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो, हेल्पफुल लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। क्यूज का क्वेश्चन जल्दी से कमेंट्स करके नीचे बताइए क्या होना चाहिए। नागा, खासी और गारो पहाड़ियाँ स्थित है, क्या होगा राइट आंसर? तो फ्रेंड्स हम मिलते हैं किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.